असलाम उलेकुम इस्टुडेंस सबसे मैं आपकी राहत में बोल रहे हूँ सबसे बेले मैं आपको मुबारक बात देती हूँ केजी क्लास से आप लोग फर्स प्रेव क्लास में आ गए हैं मैं आपको हिंदी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हूँ और मैं उम्मीर करती हूँ आप इस अच्छे से सुनेंगे और ध्यान देंगे और जो भी में वक आपको दूँ वो आप टाइम टू टाइम काम करेंगे अपने मम्मी ये पापकी मदद से ये बड़े भाई बेहन की मदद से अब आप में देखिए हम पढ़ रहे हैं स्वर स्वर क्यों होते हैं ए से अनार, आ से आम, ई से इमली, ई से एक, उ से उल्लू, उ से उन, पेजरिशी, ए से एडी, आ से एनक, उ से ओकली, आउ से ओरत, अंग से अंगूर, अहां खाली ये होते हैं बेटा स्वर, आप इन्हें इस तरीके से भी पढ़ सकते हैं ये आप लोग अच्छे से पढ़ लेगा घर पर, अब हम पढ़ते हैं व्यंजन ये होते हैं व्यंजन और जब ये पूरे हम एक साथ पढ़ते हैं तो ये केलाती है अब मैं आपको ये पूरी वर्ण माला दिखा दिये आपको इसे अपनी कोपी में करना है अपने मम्मी ये पापा, ये बाड़ भाई-बेन की मदद से आप अच्छी अच्छी राइटिंग में प्यारी प्यारी राइटिंग में इसे लिखेगा आपको लिखने की प्रैक्टिस में जानती हूँ माशालला बहुत सारे बच्चों को पहले से हैं फिर भी आपको थोड़ी प्रोब्लम हो तो अपने मम्मी पापा की मदर हेल्प लीजिए और जो भी मैं आपको काम दे रही हूँ वो टाइम टो टाइम साइज से बिल्कूल काम करिए एक बार हम फिर से इसे पढ़ लेते हैं इसमें रे से रिशी भी आता है फिर काखा गागाडा चाचा जाजाडा ताठा डाडाडा ताथा दाधाना पाफा बाभा मा यारा लावा शाशा साहा शात्रा ग्या एसे अनार आसे आम इसे इमली इसे एक उसे उल्लू उसे उन रे से दिशी एसे एडी आईसे एनक उसे उकली आउसे ओरत अंग से अंगूर आहा खाली गासे कबूतर खासे खरगोश गासे गमला गासे घर अडे खाली चासे चमच चासे चाता जास जहाज जासे जंडा अडे खाली टासे चमाटर ठास ठतेरा डासे डंब्रू धासे धक्कन अडे खाली तासे तर्भूच थासे थर्मस दासे धवाद दासे धनूश नासे नल पासे पतं पासे फल बासे बक्री बासे भालू मासे मचली यासे यग रासे रत लासे लट्टू भासे वक शासे शलजम शासे शटकोण सस सपेरा हासे हाती शासे शत्रिय त्रास दरशूल ग्यासे ग्यानी खतम कहानी ठीके आप इसे याद भी करिएगा एक कोपी में करिएगा अल्ला आपिस